अंध अंध्र का स्थराय व mac े अई गाइस कैसे हैं, आफ ये मैं सब सब फबते हुआ था के शिच ते चेनल पर इस वीडियो में मैं ब Muk iidd pada काकरने वाला है, अंधली उन अवरसीटिए ऐ एंड देहले अधे बारे में इक वेडियो में बनाया था KoreanTop Haos में इसमें वारे में बनाया था जिस्पे मैंने अल्ट में अधनी इसका फोकस किया था। उसके साथे साथ मैंने Other Accommodation Facility जैसे की PG, Flat, कौन सी बेटर रहेगी और थोड़ी सुसकी भी इन्फरमेशन दी है लेकिन इस वीडियो में हम लोग जो Other Accommodation Facility जो की PG और Flat है इन दोनों चीज़ों के इस वीडियो में हम लोग थोड़ा सा डिटेल में बात करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं अगर हम लोग PG की बात करें तो यह तरीके का Accommodation प्रोवाइट करने का एक तरह का Type ही है इसका मतलब होता है Paying Cash इसमें यह होता है कि आप कुछ पैसे दे करके आप एक रूम जो है वेल फॉर्निस रूम आप एक हान कर सकता है यह जो PG होता है इसमें आपको कुछ basic facilities भी मिलती है इसके साथ आप कुछ फैसलिटी आप एड़ भी कर सकते हैं जैसे कि AC, non-ACF, other thing और कुछ PG जो होते हैं जो food के अलग charges लेते हैं और कुछ PG वाले जो होते हैं इसमें जो food का charges included रहता है तो यह आपका PG का पूरा system अगर हम minimum cost of PG के बाद करें तो आपका 5000 या 4000 से कम नहीं होगा without food और अगर आप food include कर लेते हैं तो वो 5-6,000 या 6.5,000 भी चला जाता है और वो भी depend करता है कि आपका PG आपके college से कितना दूर है फिर वो किस location पर है यानि कि यूँ कहें तो PG का जो rate है वो उसके location पर depend करता है जो facility वो प्षय प्रोवाइट कर रहा है उस पर depend करता है पर फिर भी अगर हम लगे minimum cost के अगर हम बात करें कि एक महीनी का अगर हम PG में रहते हैं तो food कितना charges आ जाएगा तो तक्रीबन मान के चलिए कि वो 6,000 रुपे PG का आपका पड़ जाएगा वही है अगर हम लोग flat की बात करें तो flat से तो आप सारे रूबरू होंगे flat में आपके आती है 1BHK, 2BHK इसका ये मतलब होता है 1 room, 1 hall and bathroom 2BHK का मतलब 2 room and a hall and bathroom तो ये पुरा system होता है flat का अब इसमें flat का minimum cost है वो आपका 1BHK का 10-12,000 पर सकता है charges जो है वो extra लगेंगे जब आप उसको well furnished लेंगे इसका भी flat का भी जो rate है वो depend करता है कि आपका जो flat है वो किस location पर है या फिर आपके college से कितनी दूरी पर है तो आप जब जिस college में भी जाए तो आप वहां पर कोशिश करें कि जो flat हो ओो काफी मतलब ऐसे काफी पोश्ष उस जगह के पोश्ष एरिया में न हो थोड़ा सा market से थोड़ी सी distance पे हो जादे दिस्टेन्स में न हो थोड़ी सी दिस्टेन्स पे हो काफी और आपका फ्लात वो भी काफी पोश्चेन आओ वो काफी वो भी आलिशान फ्लैट नाओ थोड़ा सा मीडियम रेंज में लीजिए एंड कॉलिज के नजदीक कोशिश करें विदिन 5 किलोमेटर रिडिश में लेने की I study in South Campus so I know better about South Campus South Campus के आराउंड जो जितने भी PG या फ्लैट है वो आप देख सकते हैं अगर आपको South Campus में अगर आप एडमिशन ले सकते हैं तो जो नियर भाई जो 100 मीटर में अगर आपको जो PG मिल जाएगा वो सत्या निकेतन ही है जो कॉलेज के सबसे नजदीक पढ़ता है उसके बाद से अगर आपको थोड़ी सी धूर लेनी है या फिर थोड़ी सा रिट का अगर आपको दीखना चाहते हैं तो आप South Extension देख सकते हैं राजावडी गार्डें में PG देख सकते हैं नाराणा विहार में देख सकते हैं मुनिर का में PG देख सकते हैं इन सभी जगा पर आप फ्लैट भी देख सकते हैं डैली कैंट में देख सकते हैं यह जो ऐसे जगह जो डैली उनिवसिटी के 5-6 किलोमेटर के रेडियस में पढ़ते हैं साथ केमपस के और अगर आप आप केमपस के स्टुडेंट है तो आपको 4-5 किलोमेटर की रेडियस में देख लेना चाहिए और आप OU Life करके एक एक आप है वह आप उस पर जा करके सर्च कर सकते हैं यह वीडियो स्पॉंसर्ड नहीं मैंने बस नाम बताया है तो आप देख सकते हैं और भी आप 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 देख सकते हैं मतलब आप गूगल करके डिफरेंट तरीके के एप्स एंड ब्रोकरेज वेबसाइट अवेलेबल है तब वह भी देख सकते हैं अब यहां पर आपको कुछ नूट करने वाली बात है जो आपको जाननी चाहिए पहला जो सिस्टम आप यह जान लीजिए को विद फूड एंड विदाउट फूड उसका कोस्ट क्या पड़ेगा आप वह पहले चेक कर लीजिए दूसरा यह पॉइंट है कि जो यह पीजी करके नव जाएं और सेकेंड चीज यह है कि अगर आप खाली करके जाते हैं तो आपको पैसा रिटर्न नहीं होगा तो यहां पर यह कंडिशन जो आप एक बार जबी भी किसी भी पीजी में जाए या फिर किसी भी पीजी अंडर से बात करें तो यह यह दोनों चीज़ा वह आप ऐसे चारों तरफ से बेल्डिंग से ढखा ना हो सालाइट आती हो तो यह तीनों बातों के आपको ध्यान लखना बहुत ज़रूरी है और दूसरा फ्लैट के अगर आम बात करें तो फ्लैट में अगर आपको ऐसे दिल्ली में तो आप खुद जाकर के फ्लैट ढूटना जो है काफी मुश्किल होता है तो आप यह काम कर सकते हैं कि आप किसी वेबसाइट की मदद ले सकते हैं किसी आप के थुरू आप ढूट सकते हैं और वहां पर जो है वह चेक कर लिजेगे कि उसकी ब्रोकरेस चार्ज कितना है ब्रोकरेस चार्ज जो है एक फ्लैट अगर आ बता दियें तो आपको चूज करने से पहले इन सभी बातों का ध्यान में रखिएगा और बाके गर कोई सब्सक्रावाज आप सेयंते जित की बातों करना Canon